साजिद खान ने आखिर ऐसी कौन सी बड़ी गलती कर दी है कि नैशनल टेलिविजिन पर साजिद खान ने सुम्बुल टौकिर खान से माफी मांग डाली है जी हाँ आपको बता दें कि साजिद खान ने सीधा सीधा सुम्बल से का कि सुम्बल मुझे माफ कर दो आज के बाद मैं ऐसी हरकत बिल्कुल भी ने करूंगा ऐसे में आखिर क्या कर दिया है साजिद खान ने सुम्बल के साथ जी हाँ आपको बता दें कि हर कोई ये जानना चाहता है कि आखिर क्यों साजिद खान सीधे सीधे सुम्बल से माफी मांग रहे हैं कि साजिद खान ने सुम्बल के साथ कुछ ऐसा कर दिया है जिसका अब पश्टावा साजिद खान को हो रहा है साथी साथ आपको बता दें कि ये सब शिव ठाकरे के वज़ा से हुआ है शिव नहीं सुम्बल टौकिर खान को लेकर साजिद खान से ये बातें कहीं है जिसके बाद साजिद खान ने सीधा सिधा सुम्बल से माफी तक मांग ली है क्या है पूरी खाबर क्यों साजिद खान ने ऐसा किया चलिए आपको बताते हैं लेकिन इससे पहले चैनल पर ने हैं तो सब्सक्राइब कर लें साथ में घंटी के निशान को ज़रूर दबा दें आपको बता दें कि बिग बॉस के घर के अंदर वीकेंड का वार के बाद सुम्बल टोगिर खान निमरित कोर आलुवालिया और शिव ठाकरे एक साथ बैठे हुए होते हैं बाचीत कर रहे होते हैं उसी वक्त सुम्बल वहां से उठकर चली जाती है जिसके बाद सुम्बल के पीट पीछे निमरित शिव से कहती है कि सुम्बल कभी भी हमारी कनवसेशन का पार्ट नहीं बनती वो हमारी बातों के बीच में कभी भी कुछ भी नहीं कहती है कि नहीं सुम्बल तो कहती है लेक कहीं न कहीं तुम सही कह रहे हो इसलिए आज से हमें सुधार करना चाहिए और सुम्बल टोगिर खान की बातों का मजाक नहीं बनाना चाहिए क्योंकि सुम्बल का मूड भी तो कभी अच्छा होता है कभी बुरा होता है लेकिन हम उसके मूड की परवा भी नहीं करते और सीधा सीधा सुम्बल टोगिर खान की बातों का मजाक बनाने लग जाते हैं यही बात शिव ठाकरे और निमरित दोनों साजिद खान से कहते हैं कि साजिद सर आप भी तो हमेशा सुम्बल का मजाक बनाते हो सुम्बल कुछ भी कहती हैं उसके बीच में आप ऐसी बात बोलते हो जिस पर हसी आ जाती है जिसको लेकर साजित ने कहा कि हम सब ने ऐसा तो कभी भी नहीं सोचा हम सब गलत थे सुम्बल टौकिर खान की बातों पर हमें मजाक नहीं बनाना चाहिए क्योंकि उसका भी तो अपना point of view है वो हमारे बीच में रहकर अपनी बातیں रखती है और हम ही उसका मजाक बनाएं ये तो बिल्कुल भी सही बात नहीं है जिसके बाद साजित खान सीदा सिदा सुम्बल से माफी मांग डालते हैं और कहते हैं कि सुम्बल मुझे माफ कर दो आज के बाद मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करूँगा त हमें सुम्बु से माफी तो मागनी ही चाहिए ऐसे में आपको इसमें कितनी सचाई लगती है और आप इससे कितने खुश हैं हमें कमेंट करें और बिग बॉस से जुड़ी हर एक लेटेस न्यूज के लिए हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब करें